हाय दोस्तों, welcome to Tony garden. तो आप सभी का फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। आप सभी का बहुत बहुत प्यार मुझे मिला। मेरे चैनल को आप लोग देख रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं। आप लोगों से थोड़ा अनुरोध है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और आगे मैं जा सकूं और अच्छी अच्छी चीज़ें सिखा सकूं। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि जॉनसन बेबी के डब्बे जो आप लोग फेंक देते हैं, जॉनसन बेबी पाउडर जो डब्बा होता है उसे आप लोग फेंक देते हैं, वेस्ट में चला जाता है। ये सब डब्बा आप लोग फेंक देते हैं, ये बेकार का हो जाता है, आप लोग को कबाड़ी वाले को देना पड़ता है। तो आज मैं इसी से आपको पॉट बनाना सिखाऊंगा। जो गार्डन प्रेमी है उनके लिए ये सब वीडियो है, क्योंकि वही लोग पसंद करते हैं ये सब वीडियो। जो टेरेस गार्डन करते हैं, किचन गार्डन करते हैं, उनके लिए ये सब वीडियो है। तो आप लोग जरूर देखें जो गार्डन प्रेमी है दोस्तों। तो ये जॉनसन बेबी के डब्बे को रीयूज कैसे करें, इसको फिर से गमला कैसे बनाएं, इसको यूज में कैसे लाएं, तो ये Tony Garden है दोस्तों। चलिए मैं आज आपको सिखाता हूँ फूल पौधे के गमले बनाना, वो भी powder ke dabbe से। तो मेरे वीडियो को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन आपको जाए, क्योंकि मैं हर दिन कुछ नया सिखाता हूँ, कुछ डिफरेंट सिखाता हूँ। तो मेरे चैनल को आप लोगों को थोड़ा हेल्प करना है दोस्तों।
Welcome दोस्तों, Tony Garden में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा जॉनसन बेबी के powder ke dabbe से एक सुंदर सा पॉट बनाना। तो सबसे पहले आपको चाकू लेना, ढेर धारदार चाकू लेना है और एक नोकी चाकू लेना है दोस्तों। देखिए मैंने इसमें कट लगा लिया और इसी के कट के हिसाब से आपको पेन से राउंड राउंड मार्क कर लेना है जहाँ से आप काटिएगा। मैं अपने हिसाब से किया हूँ, आप अपने हिसाब से मार्क कर लें। और जिस तरीके से मैंने काट रहा हूँ, देखिए ये चाकू से मैंने जगह बना लिया। उसके बाद तेज़ चाकू से मैंने इसे काटना शुरू किया। आप किसी चीज़ से काट सकते हैं, मैं चाकू का इस्तेमाल करता हूँ दोस्तों, इससे अच्छा कटता है। ये देखिए दो पार्ट अलग हो चुका है। ये निचला हिस्सा है दोस्तों, इसे मैं नीचे लगाऊंगा और वो जो काटा हूँ वो ऊपर रहेगा। तो इसमें आपको ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले कोई पेपर या कागज़ का टुकड़ा ले लें। मैंने एक मेडिसिन का डब्बा ले लिया है दोस्तों, ये दवाई का डब्बा है। इससे मैंने एक पेपर कलेक्ट किया है जिसे मैं डिज़ाइन बनाऊंगा। जो देखिए मैं किस तरीके से डिज़ाइन बना रहा हूँ। आपको अपने हिसाब से ड्रॉ करना है तो आप अपने हिसाब से काट लीजिएगा। मैं अपने हिसाब से काट लिया हूँ और इसे मैंने बैठा के इसमें पेन से मार्क कर ले रहा हूँ, जो कि ये सूरजमुखी फूल के जैसा बनेगा, सेम टू सेम। ये गमला मैं सूरजमुखी फूल के आकार का बनाऊंगा और देखने में सूरजमुखी फूल ही लगेगा। इसे येलो कलर कर लेने से और अच्छा लगेगा दोस्तों। मैं इसमें अभी कलर नहीं भरा हूँ, कलर भरूंगा तो देखिए कितना खूबसूरत पॉट बनेगा। तो आपको पेपर बैठा के इसमें मार्क कर लेना है, फूल के आकार का बना लेना है इस डब्बे को। ये वेस्ट चीज़ आप लोग फेंक देते हैं दोस्तों, मैं फेंकता नहीं, हर चीज़ बनाना सिखाता हूँ। चाहे वो जूस का डब्बा हो, तेल का डब्बा हो या फिर बिस्कुट का डब्बा हो, सब चीज़ से मैंने फूल के गमले बनाना सिखाया हूँ, हैंगिंग पॉट बनाना सिखाया हूँ। आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हैं। अब इस पॉट के जो मार्क किया था दोस्तों, उसमें आपको कट लगाना है। जहाँ जहाँ मार्क किया था उसके हिसाब से आपको काट लेना है डब्बे को।
और देखिए मैं किस तरीके से काट रहा हूँ, उसी हिसाब से आपको काटना है। देखिए मैं फूल का जो मार्क किया था, दागी लगाया था, उसमें से मैंने छुरी लगा के काट लिया। और ये अब फूल के हिसाब से एकदम फूल जैसा ही बन चुका है दोस्तों, देख सकते हैं। अब इसमें आपको पेंट करना है, आप अपने हिसाब से पेंट कर सकते हैं, मैं अपना हिसाब से पेंट करूँगा। ये देखिए पूरा सूरजमुखी फूल बन चुका है। इसके पत्तियों को आपको मोड़ लेना है, जिस तरीके से मैं मोड़ रहा हूँ राउंड राउंड आपको मोड़ना है, ताकि आपका फूल और खूबसूरत और देखने में बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। ये देखिए फूल बन चुका है, ये एक पॉट बन चुका है दोस्तों। मैं अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, आप मेरे वीडियो में बने रहिए। मैं बहुत ये बड़ा वीडियो हो जाता फिर भी मैंने इसे छोटा किया हूँ ताकि आपको देखने में सुविधा हो। तो आपको पानी लेना है, पेंट लेना है और पेंट करने के लिए ब्रश लेना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं पेंट करना शुरू करता हूँ। सबसे पहले वाइट कलर ले लें, ताकि ये जो जॉनसन बेबी के डब्बे जो हैं, जो पिक्चर बना हुआ है, इस पिक्चर को हटा लें ताकि अच्छा लगे देखने में। ये देखिए मैंने सबको मार्क करके हटा लिया। और ये निचला हिस्सा को मैं ब्लैक कलर करूँगा, ब्लैक रंग से। ये देखिए ब्लैक कर लिया मैंने। तो इसी हिसाब से आपको रंग करना है दोस्तों, जिस हिसाब से आप अपने मनपसंद रंग कर सकते हैं। मैं ब्लैक कर लिया। तो ये Tony Garden है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं हर दिन इस तरीके का वीडियो आपको दे सकूं और आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब इसमें मैं निचले हिस्से को भी ब्लैक कर लूँगा। ये देखिए जिस तरीके से किया हूँ। मैं अपने वीडियो में हर तरह का पॉट बनाना सिखाया हूँ, सीमेंट से लेके आपका जूस का डब्बा, बिस्कुट का डब्बा, बिस्लेरी बोतल से भी मैं पॉट बनाना सिखाया हूँ। आप मेरे वीडियो को वॉच कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियो हर दिन मिलता रहे, आप अपने घर पे बनाते रहें। तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। ये देखिए मैंने रेड पेंट कर लिया है फूल के पत्तियों को, और अंदर भी आपको हल्का कर लेना है। अंदर आप नहीं भी कर सकते हैं क्योंकि अंदर मिट्टी रहेगा। मैं खूबसूरत लगने के लिए मैं अंदर भी रंग रेड से कर लिया हूँ। ये रेड पेंट है दोस्तों, ये फैब्रिक पेंट है, आप कोई सा भी पेंट ले सकते हैं। ये देखिए मेरा फूल बनकर रेडी हो चुका है। तो मैं इसमें दूसरे कोट ब्लैक चढ़ा दे रहा हूँ ताकि और ग्लेजिंग बढ़ जाए इसका और देखने में खूबसूरत है। ये देखिए अब इसका बाहरी हिस्सा को आपको रंग करना है, तो मैंने इसे रेड से ही रंग कर रहा हूँ, रेड पेंट। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है आप देखने में। तो आप, मैंने कहा ना, आप अपने हिसाब से पेंट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से कलर भर सकते हैं। तो ये मेरा निचला हिस्सा रेडी है बनके, और ऊपरी हिस्से को मैं सूखने दे दिया था, ये भी सूख चुका है दोस्तों। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब इसमें शैडो बनाने के लिए मैं ब्लैक पेंट लूँगा। ये देखिए शैडो बन चुका है फूल में।
ये शैडो देने से बहुत खूबसूरत लगेगा पेंट आपका, और आपका गमला देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। ये सब आप आउटडोर इंडोर कहीं भी लगा सकते हैं। इंडोर में ये सब प्लांट जैसे मनी प्लांट हुआ, लिली प्लांट हुआ, छोटे-छोटे पौधे इसमें आप बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं दोस्तों। और ये घर में रखने से बहुत खूबसूरत लगेगा। आपसे बंदे पूछेंगे ये कहाँ से बनाया, कहाँ से लिया, तो ये आप अपने हाथ से बना सकते हैं दोस्तों। ये देखिए फेविक्विक मैंने ले लिया। अब इसके निचले हिस्से को मैं चिपका लूँगा। ये देखिए कितने अच्छे से मैं चिपका रहा हूँ इसको। ये पॉट चिपक के रेडी हो चुका है, निचला हिस्सा भी रेडी हो चुका है दोस्तों। ये देखिए कितना अच्छा बन चुका है ये पॉट। तो इसी तरीके से आप अपने घर पे, अपने कहीं भी दोस्त यार के घर पे भी बना सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। ये आप लोगों के लिए बनाता हूँ वीडियो। तो इसमें आपको सॉइल डाल लेना है। ये गार्डन सॉइल है दोस्तों। और ये जो प्लांट है ये मदर ऑफ थाउजेंड है। एक प्लांट से आप हज़ार पौधे तैयार कर सकते हैं। और ये सब छोटे पॉट में बहुत खूबसूरत लगता है, तो मैंने इसे छोटे पॉट में लगा लिया। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो बन के रेडी हो चुका है। आप लोग।